इंग्लिस ग्रामर में आधा में स्टार्ट करेंगे चैप्टर सेवन प्रोनाउन्स आज हम क्या पढ़ेंगे प्रोनाउन्स वर्ड विच वी यूज इन प्लेस ओफ नाउन्स और काल्ड प्रोनाउन्स प्रोनाउन क्या होते हैं जो नाउन की जगे पे यूज होते हैं वो प्रोनाउन के लाते हैं अब देखिए जैसे मैं आपको बताती हो जैसे ये रवी रवी एक नाउन है यदि मैं बोलू रवी खाना खाता है रवी घर जाता है रवी शोता है रवी पढ़ता है रवी खेलता है यहां मैं हर सेंटेंस में रवी यूज कर रही हूं इसे ही जाता है तो जैसे रवी की जगा वही उज हो गया वह क्या हो गया वह प्रोनाउन हो गया तो प्रोनाउन क्या होते हैं जो नाउन की प्लेस पर हम भी उस करते हैं उसे हम प्रोनाउन बोलते हैं I gave Ravi a chocolate and Ravi at the chocolate Second I gave Ravi chocolate and he at it इस question में देखिए I gave Ravi a chocolate मैंने Ravi को एक chocolate दी and Ravi at it और Ravi उसे खाने लगा Second I gave Ravi a chocolate मैंने Ravi को चोकलेट दी और वह खाने लगा तो यहाँ पर यह Ravi की जगह है क्या यूज हुआ है He used हुआ है तो इस sentence में Ravi की जगह ही यूज हुआ है तो यह जो है He यह क्या है यह है प्रोनाउन A word which is used instead of a noun is called pronoun तो प्रोनाउन क्या होते है जो noun की place पे यूज होते है A word which is used instead of noun is called pronoun यह singular pronoun है और यह plural pronoun में आते हैं तो यह आपको learn करना है singular pronoun plural pronoun singular I मै, मी, मै, यू, तुम, ही, वह boy की केस में she यह girl की केस में it यानि यह we यानि हम us यानि हम you यानि तुम they यानि वे singular pronoun and plural pronoun यह सिर्फ learn करना है यह singular होते हैं यह plural होते हैं the pronouns given above are called personal pronouns because they stand for person creates a thing creatures a thing तो हम इसे personal pronoun भी कहते हैं तो यह जो similar pronoun है और यह जो plural pronoun है यह इसे हम personal pronoun भी कहते हैं क्यों? क्योंकि यह person के केस में होती है कहां होती है? यह पर्षन के केस में होती है possessive pronoun the possessive pronoun are show that belong to some things तो possessive pronoun क्या होता है? जो खुद के लिए जो हो जाता है singular and plural mine जैसे यह मेरा है this is mine यह तुम्हारा है this is yours his and her तो यह हो गया singular pronoun and यह plural our yours their यह भी आपको learn करना है यह भी आपको